आज की वीडियो में ignou से संबंधित डिटेल शेयर करने वाला हूं ताकि आपको सही जानकारी मिल सके। जैसा कि आपको पता है, ignou से हर साल यानी कि हर सेमेस्टर वाइज और ईयरली बेसिस पर बहुत सारे स्टूडेंट एडमिशन कराते हैं, जैसे कि B S C, M A, degree course या जो भी है डिप्लोमा कोर्स, उसमें एडमिशन कराते हैं। तो आपको जानना ज़रूरी है कि उसका एग्ज़ाम कब होता है और उसका डिटेल्स बिना Login किए ही चेक कैसे करें। यदि आपके पास यूजर आईडी पासवर्ड नहीं है, फिर भी आप आसानी से ignou के वेबसाइट पर जाकर एनरोलमेंट नंबर का इस्तेमाल करके आप पूरा डिटेल्स चेक कर सकते हैं। जैसे कि आप किस सत्र में आपका एडमिशन हुआ था, कब तक आपका एडमिशन चलेगा, वैलिड रहेगा। आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आपके लिए बहुत सारे समय मिल रहे हैं, आपको ज़्यादा घबराना नहीं है। आपको असाइनमेंट पर ध्यान देना है। असाइनमेंट आपको मार्च महीना में तैयार कर देना है, लास्ट मार्च तक जमा करना होता है। वही कुछ स्थिति में डेट को बढ़ाया जाता है ताकि आप सही समय पर असाइनमेंट को जमा कर सकें, लेकिन आपको मार्च महीने में असाइनमेंट को तैयार करना है। उसी समय फॉर्म भी भरना होता है परीक्षा देने के लिए, और जून जुलाई में आपका परीक्षा हो जाता है। जब भी एग्जाम के लिए डेट जारी किया जाएगा, इस चैनल पर आपको बता दिया जाएगा। जो भी जानकारी हो आपको इस चैनल पर आकर प्राप्त कर लेना है। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो आपको न्यू अपडेट हमेशा प्राप्त होता रहेगा। चलिए चलते हैं लैपटॉप के स्क्रीन पर और बताते हैं पूरा प्रोसेस कि आप एनरोलमेंट नंबर से डिटेल्स कैसे चेक करेंगे।
यदि आप मोबाइल के स्क्रीन पर कर रहे हैं तो आप ब्राउज़र को डेस्कटॉप वर्जन में कन्वर्ट कर लीजिए। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, बिना Login किए ignou admission details चेक कैसे करें। इस पोस्ट का लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, जहाँ से क्लिक करके इस आर्टिकल को रीड आउट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा ignou admission details, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पेज का भी लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर ignou के वेबसाइट पर आने के बाद आपको एनरोलमेंट नंबर दर्ज करना है। यहाँ पर एनरोलमेंट नंबर दर्ज करने के बाद यहाँ पर आपको कोर्स का प्रोग्राम कोड सिलेक्ट करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, जो भी आपका प्रोग्राम कोड है आप आसानी से यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको कैप्चा दर्ज करना है, जो भी कैप्चा है आप दर्ज करें। कैप्चा दर्ज करने के बाद सबमिट बटन पर क्लिक करें। सबमिट बटन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए आपका एडमिशन के संबंधित एडमिशन स्टेटस दिखाई देगा। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि आपका एडमिशन ईयर है जुलाई 2022 और यह एडमिशन का डेट है ख़त्म जो हो रहा है जून 2028 हो रहा है। यहाँ पर आपका नाम मिल जाएगा, एड्रेस मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी मिल जाएगा। सिक्योरिटी पर्पस के द्वारा यहाँ पर हाइड कर दिया जाता है। नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर देखिए सेमेस्टर मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए कोड मिल जाएगा कि कितने सब्जेक्ट हैं। यहाँ पर जो भी सब्जेक्ट हैं यहाँ पर दिखाई देगा। नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर देखिए रिजल्ट आप चेक कर सकते हैं। अगर चेक करना हो तो स्टडी मटेरियल के लिंक पर यहाँ से जा सकते हैं। यहाँ से हॉल टिकट डाउनलोड कर सकते हैं। ये बात की बात है जब आपका हॉल टिकट डाउनलोड करने का जब ऑप्शन आएगा, जब समय आएगा उसी समय होगा। यहाँ पर देखिए असाइनमेंट सबमिशन स्टेटस देख सकते हैं, यह भी उसी समय आएगा जब आप असाइनमेंट सबमिट किए होंगे। यहाँ पर देखिए दिया हुआ है फॉर्मेट डाउनलोड कर सकते हैं, इग्नू आईडी कार्ड यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ से देखिए असाइनमेंट पेपर डाउनलोड कर सकते हैं। इस तरह से यहाँ पर देखिए लिंक दिए हुए हैं। यहाँ पर देखिए गाइडलाइन दिए हुए हैं, इग्नू स्टूडेंट मोबाइल ऐप यहाँ से देख सकते हैं, यहाँ से री रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इस तरह का बहुत सारे लिंक मिल जाता है। दोस्तों आपको फिर से बता देना चाहता हूं कि यदि आप जुलाई 2022 में एडमिशन करा चुके हैं तो आपका एग्जामिनेशन जो होगा 2023 में जून जुलाई से ही होगा, जिसके लिए असाइनमेंट आपको मार्च महीने में जमा करना होगा, लास्ट 30 मार्च तक या 31 मार्च तक। इसके साथ साथ आपका जो एग्जाम फीस है उसको भी आपको जमा करना होगा। इस वीडियो से संबंधित कोई भी सवाल या सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में बताएं। मिलते हैं न्यू वीडियो में, धन्यवाद।